परम पूज्य श्री साहेब जी, मुदमंगल में वंदनीय संत समाज, धर्मानुरागी, ज्ञान पथगामी सम्मानीय भक्त सज्जनों, भक्तिमयी श्रद्धा मूर्ति माताओं बहनों, अभी हम संतों के द्वारा बहुत ही कल्याणकारी मार्मिक बातें श्रवण कर रहे थे। ये बातों का जीवन में बड़ा महत्व है। बातें ही जीवन के दुखों को समाप्त कर देती हैं और ये बातें ही जीवन में दुखों को बढ़ा देती हैं। इसलिए बातों को बहुत संभाल करके ग्रहण करना चाहिए और जहाँ से जीवन हमारा हल्का हो, जिन बातों को सुनने से जीवन में शांति, सदाचार, सदकर्म करने की प्रेरणा मिले, उनको खोज खोज करके ग्रहण करना चाहिए। हर्जा और खर्चा करके वहाँ जाना चाहिए और सुनना चाहिए, क्योंकि ये अनमोल चीज़ें हैं। दुख मिटाना हमारे जीवन का सबसे बड़ा काम है। सबसे बड़ा कहें या ये कहें कि जीवन का यही हमारे उद्देश्य है, दुख मिटाना। और हमारे ही जीवन का नहीं, संसार में प्राणी मात्र का एक ही काम है, दुखों से छुट्टी पाना। दुखों दुखों से छुट्टी पाने के लिए दीवार प्रयास नहीं करती, ना इसको कोई गर्ज है, ना पेड़ सोचता है, ना पहाड़ सोचते हैं और ना नदियां सोचती हैं कि दुख से हम छुट्टी पावें। प्राणी सोचते हैं, चाहे वो पशु पक्षी हों, कीड़े मकोड़े हों, वे भी दुख छूटने के उपाय करते हैं, लेकिन उनके उपाय उतनी समझ और विवेक विचार पूर्ण न होने से वो केवल थोड़ा सा सोचते हैं। भूख लगेगी तो वो चारा खोजेंगे, धूप लगेगी तो छाया खोजेंगे, प्यास लगेगी तो पानी खोजेंगे, बस इतना थोड़ा सा वो सोचते हैं। अब प्यास लगी है, पानी नहीं मिल रहा है तो वे नल नहीं लगाएंगे, तालाब नहीं खुदवाएंगे, मोटर नहीं लगवाएंगे, ये सब उनके पास तरीका नहीं है।
लेकिन मनुष्य के पास बहुत बुद्धि है, वो हर प्रयास करता है, चीज़ें खोजता है और नहीं मिलती है तो उसके लिए और सोचता है, जहाँ से भी मिलती है, जिस ढंग से भी मिलती है, मन से ऐसा कुछ सोचता है कि प्रकृति के बारीक तत्वों को वो खोज करके जीवन में दुखों से अपने को हल्का बनाता है। तो कभी भी किसी हालत में मनुष्य को घबराना नहीं चाहिए। मनुष्य संसार में सिरमौर प्राणी है। मनुष्य पूरी तरह से अपने आप को दुखों से मुक्त कर सकता है, बस प्रयास करना चाहिए। इसीलिए सदगुरु Kabir ने कहा है कि युक्त ही युक्ति चला संसारा, निश्चय कहा न मानु हमारा। यह मनुष्य युक्ति से सब काम कर लेता है। कहावत है ना कि टहल से महल और युक्ती से मुक्ती, सेवा से मेवा। तो ये युक्ति से ही मुक्ति होती है। थोड़ा सा अनाज लेकर के चलना हो हमें तो हाथ में लेकर चलेंगे कितना दिक्कत होगी, एक किलो लेके चलना भी कठिन हो जाएगा ना। लेकिन एक युक्ति हमने सोचा और अपनी ही रुमाल में उसको बांध लिए तो ज़्यादा लेके चल सकते हैं। और एक युक्ति निकाल लिए, एक थैला बना लिए, बड़ी सरलता से और हल्के ढंग से लेकर के ज़्यादा चल सकते हैं। बोरा में ले लिए, गाड़ी में लाद लिए, साइकिल, गाड़ी, मोटर, ट्रक में लाद लिए, ट्रेन बना लिए। देखिए, एक युक्ति से बुद्धिपूर्वक मनुष्य अपने दुखों को कितना हल्का कर सकता है और कार्य को ज़्यादा कर सकता है। जब हम बाहर इतना सोच सकते हैं, अपने जीवन की समस्याओं को हम समाप्त कर सकते हैं बाहर से। देखो, सोच सोच करके ही तो मनुष्य टीवी बनाया, मोबाइल बनाया, गाड़ी बनाया, जहाज बनाया और जीवन की व्यवहारिक समस्याओं में बहुत सरलता ला लिया। तो क्या सोच करके हम अपने मन के क्रोध को नहीं मिटा सकते? लोभ को, आसक्ति को, अहंकार को और आपसी कलह को क्या नहीं मिटा सकते? बस यही में ज़रूरत है थोड़े से धैर्य की, थोड़े से गम संतोष की और थोड़ा से सहनशीलता की। बिना सहनशीलता के दो लोगों का संबंध भी नहीं चल सकता। समझदार लोग हैं, प्रेम का जीवन जीते हैं तो सौ लोग एक साथ रह सकते हैं।
प्रेम और समझदारी ना रही, सहनशीलता ना अपनाए, स्वार्थों का त्याग ना किए, तो दो लोगों का एक साथ रहना बड़ा कठिन हो जाता है। इसलिए समझदारी सबके अंदर होना चाहिए, धैर्यवान बने, किसी भी चीज को गहराई से सोचें और धैर्य रखें, विचार करें, तब उससे समाधान निकलता है, उतावलेपन से नहीं। एक जगह दो तपस्वी तपस्या कर रहे थे, बाहर था, गांव से बाहर वे लोग बैठे थे। एक व्यक्ति एक बरगद के पेड़ के नीचे बैठा तपस्या कर रहा था और एक दूसरा व्यक्ति वहीं एक केला का पेड़ था, तो केला के पेड़ के नीचे बैठा तपस्या कर रहा था। कहानी है, काल्पनिक कहानी, लेकिन इन कहानियों से भी बड़ी प्रेरणा मिलती है। तो कहा जाता है देवर्षि नारद उधर से निकले और वो जा रहे थे बैकुंठ धाम, भगवान विष्णु जी के पास। तो रास्ते में ये तपस्वी लोग मिले। बरगद के पेड़ के नीचे जो बैठा था उसने कहा, भगवान कहाँ जा रहे हैं आप? तो देवर्षि नारद ने कहा, मैं बैकुंठ धाम जा रहा हूँ विष्णु भगवान के दर्शन करने। अच्छा, तो हमारा ये संदेश उनसे कहना कि मैं तपस्या में लगा हूं, वे हमें दर्शन कब देंगे? इतने में केला वाला भी सुन लिया और उसने भी कहा, महाराज मेरे लिए भी पूछ लेना, मेरे मुझे दर्शन कब देंगे? तो देवर्षि नारद गए और अपनी बातें वहां कहे। विष्णु भगवान ने कहा कि ठीक है, मैं दर्शन दूंगा, लेकिन उनसे जाके कह देना जिनके पेड़ में जितने पत्ते हैं उतने वर्षों के बाद मैं दर्शन दूंगा। तो केला के पेड़ वाला पहले मिला, उसने कहा आपने भगवान से पूछा मुझे कब दर्शन देंगे? देवर्षि नारद ने कहा कि भगवान से मैंने पूछा है आपके बारे में, तो उन्होंने कहा है कि जिस पेड़ के नीचे जो बैठकर तपस्या कर रहे हैं उस पेड़ में जितने पत्ते हैं उतने वर्षों के बाद मैं दूंगा दर्शन। तो वो ऊपर देखा पेड़ में तो तीन पत्ते थे, और तीन पत्ते देख करके तो वो घबरा गया, कहा ओ मैं तीन वर्षों तक यहाँ बैठा रहूंगा, और छोड़ छाड़ के तपस्या वो चल दिया। आगे बढ़े, दूसरा तपस्वी मिला जो बरगद के पेड़ के नीचे बैठा था। उसने भी पूछा, महाराज मेरे लिए भगवान का क्या समाचार लाए हैं? तो वही बात बताए कि तुम्हारे पेड़ में जितने पत्ते हैं उतने वर्षों के बाद भगवान दर्शन देंगे। तो वो तो नाच उठा और कहा कि अच्छा तो दर्शन देंगे भगवान ना मुझे? कहे हाँ। और खुश हो गया, मगन हो गया और जोरों से तपस्या में लग गया कि मुझे तो दर्श, मुझे दर्शन देंगे तो भगवान कम से कम इन पेड़ के पत्तों की सीमा है और मैं इसको तो चुटकी बजाते हुए तपस्या करके मैं इतने साल बिता लूंगा और मुझे पता तो चल गया कि दर्शन देंगे। और जैसे ही उत्साह, प्रेम, श्रद्धा और भक्ति के साथ लगा अपनी तपस्या में, और बस थोड़ी देर में भगवान दर्शन दे दिए। वरस की बात नहीं, लगन की बात है। कौन कितना लगन से, प्रेम से, श्रद्धा और भक्ति के साथ सच्चे मन से भक्ति में लगता है, उसके मन की भक्ति और उसकी सच्चाई काम करती है। कोई एक दो वर्ष, चार वर्ष की साधना में अपने जीवन को बहुत बदल डालता है और दोष दुर्गुणों को, मोह अहंकार को, आसक्ति अज्ञान को और मन की मलिनताओं को धो डालता है। और कोई पच्चीस साल से लगा है, साठ साल, सत्तर साल हो गए और वो गिनाता रहता है, अरे हमारे पिता और पितामहों से हमारे यहाँ भक्ति चली आ रही है, लेकिन तंबाकू घिस घिस के खाना नहीं छूटता, गाली देना नहीं छूटता और लड़ना झगड़ना नहीं छूटता है। मोह में थोड़े थोड़े में बिलबिलाते रहते हैं, क्रोध में अपने ही बाल बच्चों से बड़बड़ाते रहते हैं। उनकी भक्ति क्या काम आएगी? कौन सी भक्ति कर रहे हैं? भक्ति कहते किसे हैं? भक्ति का मतलब ही है कि भागना। जो जागल सो भागल हो रमैया राम, सोवत गैल बिगोए हो रमैया राम। भक्ति का अर्थ ही है कि दोष दुर्गुणों से भागना। जो जगा वो भगा। जो जगने का मतलब जिसके मन से अज्ञान, मोह, आसक्ति और तृष्णा, लोभ, अहंकार की नींद का पता चल गया कि अरे ये तो मैं नींद में हूं, मेरे अंदर तो बड़ी गहराई गहराई से नींद है, और इस नींद को जाना तो भगा उससे, जगा सो भगा। और भगने का मतलब है कि सारे दोषों को उसने त्याग दिया।
और दोषों को त्यागा तो फिर मानो भगवान के दर्शन हो गए। भगवान कहाँ मिलेगा? भगवान है कहाँ जो मिलेगा? भगवान है आपके निकट ही, उसका अनावरण करना है। सदगुरु Kabir ने कहा है, Ghunghat ke pat khol re तो को पीव मिलेंगे, Ghunghat ke pat khol re तो को पीव मिलेंगे। ये एक लंबा भजन है। साहब कहते हैं घूंघट का पट खोल रे तो को पीव मिलेंगे। पिया के दर्शन करना है तो घूंघट को हटाओ। माताओं बहनों में जो बहुएं होती हैं वे अपने चेहरे पर पर्दा करती हैं और वो पर्दा उनको कई बार खतरा भी देता है। साफ ना दिखने से कहीं-कहीं टकरा जाती हैं, गिर जाती हैं और अपने प्रीतम के दर्शन करने में वो बाधा बनती है। साहब कहते हैं उस पर्दे को हटा दे। अगर अपने प्रीतमा प्रीतम के दर्शन करना है तो, तो प्रीतम कहाँ है? आत्मा। और घूंघट यहाँ है अविद्या, मोह, आसक्ति, अज्ञान, अहंकार, यही घूंघट है। इसी पर्दे को हटा दो। हर नर नारी को अपने मन में जो अज्ञान का घूंघट बना रखे हैं, मान्यता बना रखे हैं, हर आदमी अपनी मान्यता को मानना चाहता है। सत्संग में भी कई लोग आते हैं तो वे अपनी एक मान्यता बना करके आते हैं। मान्यता के अनुकूल उनको बात सुनाओ तो खुश रहेंगे, और उनकी मान्यता के विपरीत थोड़ी सी बात सुना दो तो वहीं से वो नाराज होकर के चल देंगे। हैं, हम तो ऐसे सुने थे, ये तो ऐसे सुना रहे हैं, वहाँ के महाराज से हम ऐसे सुने रहे हैं, ये ऐसे सुना रहे हैं। अब मान्यता बनाए हैं, अब विवेक नहीं करते हैं कि वो बात कैसे हो है, कैसे सुन रखे हैं, वो युक्तियुक्त है कि नहीं, विवेक सम्मत है कि नहीं, कारण कार्य व्यवस्था के अनुकूल है कि नहीं। लेकिन अब मन में बना लिए हैं, अब वैसे सुनना चाहते हैं। ऐसा व्यक्ति भी कभी भी अपने जीवन को नहीं सुधार सकता है। ये वैसे ही है जैसे दो चींटियां थी, एक नमक के पहाड़ पर रहती थी और एक शकर के पहाड़ पर। ये भी एक कहानी है, ध्यान से सुनेंगे सब लोग। तो एक दिन की बात, नमक के पहाड़ वाली चींटी घूमते हुए शकर वाली, शकर के पहाड़ पर रहने वाली चींटी से मिली। तो शकर वाली कहती है, बहन तुम बड़ी दुबली पतली हो गई हो, क्या बात है? कह रे बहन, अब जानती हो कि मैं नमक के पहाड़ पर रहती हूँ और नमक खाती हूँ, अब नमक में कितनी ताकत रहे। तो शकर वाली कहती है कि ऐसा करो, तुम उसे छोड़कर हमारे यहाँ आ जाओ, और यहाँ तो देखो इतनी शकर है कि क्या कहना, रात दिन खाओ और खूब तंदुरुस्त रहो, बड़ा स्वाद भी आता है और स्वस्थ भी रहोगी। तो उसने कहा ठीक है, तो मैं आऊंगी। तो कुछ दिनों के बाद नमक वाली चींटी शकर के पहाड़ पर आ गई और शकर वाली ने कहा कि जाओ देखो खूब शकर ही शकर है, जाओ खाओ और बहुत स्वाद आता है इसमें। वो गई, खाने लगी। तो थोड़ी देर में आई, लौट कर कहती है, बहन यह भी तो खारा खारा लगती है, लगता है। कहे खारा, शकर और खारा कहीं होता है? कहा मुझे तो खारा ही लग रहा है। तो शकर वाली चींटी ने आकर के उसके मुख में देखा खोल करके, तो एक नमक की डली दबा करके आई थी। मुख में पहले से नमक की डली दबाई थी। तो उसने कहा कि तुम ये नमक क्यों दबा करके रखी हो? कह रहे बहन, मैंने सोचा कि मैं नमक में रहती हूँ, नमक खाती हूँ और नमक छोड़ के चल दूँ तो कहीं वहाँ शक्कर भी ना मिले तो नमक से भी मैं रह जाऊंगी, इसलिए नमक दबा के आई हूँ। अब बताओ, वो नमक दबा के आएगी तो शक्कर का स्वाद कभी पाएगी? छोड़ उसे। अगर शक्कर का स्वाद लेना है तो नमक को छोड़ना ही पड़ेगा। इसी प्रकार हमें पूर्व के अज्ञानकृत जो करते आए हैं, जो सोचते आए हैं, जो मानते आए हैं और जैसा जीवन जीते आए हैं, उसको छोड़ें। बिना छोड़े नहीं बनेगा काम। एक विद्वान ने लिखा है कि जिन बीजों को बो करके उसके कड़वे फल तुम आज तक खाते रहे और उन फलों को खा खा करके तुम परेशान होते रहे, तो अब जो बीज बोने जा रहे हो उसकी पहचान कर लो। कहीं वही बीज तो नहीं बो रहे हैं जिसके फल आप खाने से घबरा रहे हैं। आज बोते समय हम सावधान रहें, पहचान लें, लेकिन पहचानते नहीं हैं। जिन फलों को पसंद नहीं करते हैं उन्हीं बीजों को पुनः पुनः बोते जा रहे हैं, तो क्या दूसरा फल आएगा? वही तो आएगा जिससे हम आज तक परेशान थे, घबरा रहे थे, दुखी थे, बेचैन थे, चिंतित थे, भयभीत थे और जल रहे थे। वही बीज को बोएंगे तो वही फल मिलेगा, चाहे वो थोड़ा नहीं हजारों साल बीत जाए।
इसलिए यहाँ पर बीज पहचानने का मतलब है कर्मों को पहचानना। जिन कर्मों से आज कलह, विवाद, अशांति, दोष, दुर्गुण, दुर्व्यसन और मोह आदि के बीज बो बो करके क्या क्या दुख नहीं पाए। जाको सदगुरु ना मिला व्याकुल दऊं दिस धाए, आँख न सूझे बावरा घर जरे घूर बुताए। एक सच्चे बोधवान विवेकवान पारखी सदगुरु के बिना क्या क्या नहीं किए। आज देखो समाज में नर नारियों की क्या दशा हो रही है। पति पत्नी लड़ रहे हैं, पिता पुत्र लड़ रहे हैं, सास बहू लड़ रही हैं और देवरान जेठान लड़ रही, शराब पी रहे हैं लोग और धन के लिए भाई को मार रहे हैं और पत्नी को पति को सता रहे हैं, एक दूसरे में मुकदमा लड़ रहे हैं और सास बहू एक दूसरे को देखना नहीं चाहते हैं और देवरान जेठान एक दूसरे से बात नहीं करना चाहते हैं। घर घर का इतना दुख है कि गिनाया नहीं जा सकता है। इसलिए उदार बने, प्रेममय जीवन को बनावें और भक्तिवान हो करके सरल रूप से जियो। मैं कह रहा था कि समझदारी, सरलता और धैर्य अपनावें और अपने जीवन को बदलने के लिए हौसला रखें। सोचें, मुझे जो जिंदगी नहीं पसंद है, जिससे मैं परेशान था, अब वैसा जीवन नहीं जीऊंगा, बदलूंगा अपने को। और मनुष्य के जीवन में बदलने की सब समय संभावना है। हमारे यहाँ की यही बात है, लोग 40-50 साल के हो गए तो मान लिए कि अब मैं पुराना हो गया, अब नया क्या मुझे बदलना है, तो जो है उसी को जीते चले जाते हैं। लेकिन दूसरे देशों में ऐसा नहीं है। चीन से एक बार एक व्यक्ति आया और वो जापानी भाषा सीख रहा था और उसकी उम्र थी 80 साल की। तो वो थोड़ा-थोड़ा लिख रहा था, सीख रहा था। लोगों ने कहा ये क्या कर रहे हो? कहा मैं जापानी भाषा सीख रहा हूँ। कहा इस बुढ़ापे में? तो उसने कहा कि क्या तुम भारत के रहने वाले हो? ये भारतीय लोगों में यही बड़ी संकुचितता होती है, नया चीज सीखना ही नहीं चाहते हैं। ज्ञान भक्ति की बातों में तो और ज्यादा।
जाएंगे जरूर सत्संग में, लेकिन वहां देखते हैं, वो देखना चाहते हैं महाराज जी कितने पानी में हैं और महाराज जी हमारा सम्मान करते हैं कि नहीं, महाराज जी हमारे लिए हमारा पृष्ठपोषण कितना करते हैं। इन बातों की तुच्छ बातों में और अपने मन को ले करके जाते हैं और मन के ही अनुकूल वो सुनना चाहते हैं। न्याय, विवेक और कारण कार्य व्यवस्था के अनुकूल कल्याण को नहीं वो पाना चाहते हैं, बल्कि अपने मन को लेके जाते हैं और मन के थैले को भरना चाहते हैं जो मन में जगह बना रखे हैं। तो ऐसा व्यक्ति शांति नहीं पाता, अपने मन को सुधार नहीं पाता, इंद्रियों को नहीं संयमित कर पाता, और फिर स्वरूप बोध कैसे उसे होगा। इसलिए हमारे जीवन में कल्याण की अगर इच्छा है तो जीवन को बदलें, और सब समय वो अवसर है। बचपना में, जवानी में, बुढ़ापे में, और नारियां भी, सबके अंदर वही शक्ति है, सब समय वही शक्ति है, और बस चेष्टा होनी चाहिए। कल्याण का काम केवल मन से होता है, और मन को हम अगर शांति, साधना, त्याग, वैराग्य में समर्पित कर दिए हैं तो बुढ़ापे में बिस्तर पर पड़े पड़े रोगी अवस्था में भी हम आत्म कल्याण का काम कर सकते हैं, क्योंकि मन से आसक्ति को छोड़ना है और ज्ञान भक्ति विवेक को अपनाना है, और सारा राग आसक्ति छोड़ दिए, बस काम पूरा। अपनी बात यहीं समाप्त करता हूँ। हमारे बीच पूज्य श्री साहेब जी विराजमान हैं। अंतिम में आपसे निवेदन है कि अपने अमृतमय विचारों से लाभान्वित करने की कृपा करें।